क्या आपको पता है कि एक स्मॉल स्ट्रीम इसके पास कितनी पावर होती है? देखो भाई, इतनी पावर होती है कि ये पूरा का पूरा माउंटेन को कार्व आउट कर सकती है। लेकिन ऐसा क्यों कर पाती है भाई? क्या रीज़न है? The reason is the thought of never failing. ये जो कभी भी खत्म ना होने वाला प्रयास इसके मन में एक दृढ़ संकल्प पैदा करता है ना, वो ही कहीं चीज़ हमारे यूपीएससी एस्पिरेंट्स के अंदर भी होनी चाहिए। अब यहाँ से एक प्रॉब्लम सामने आती है कि यार पाथ कौन सा फॉलो किया जाए, क्या करें। सब लोग बोलते तो हैं कि स्मार्ट स्ट्रैटेजी अपनाओ, गधों की तरह मेहनत मत करो, लेकिन एक्चुअल में करना क्या है? अगर मैं आपको एक सिंपल सा पिक्चर दिखाऊंगा ना और इसमें से पूछूंगा कि भाई देखो तुम्हारे पास चार ऑप्शंस हैं, ए बी सी और डी, और इसमें से कौन सा ऑप्शन तुम चुनना चाहोगे, तो शायद आपको बताने में एक सेकेंड भी देरी ना लगे कि सर मेरे को ना सी ऑप्शन ही चाहिए, least effort with maximum benefit. लेकिन यूपीएससी इतना आसान नहीं है। यूपीएससी पता है कैसा है? आपने कभी इंडियन थाली देखी है, प्लेटर वाली, कुछ इस प्रकार की? ये थाली में ना इतनी सारी चीज़ें रखी होती हैं, सॉरी टू those people जो नॉनवेज नहीं खाते हैं, उनके लिए वो कटोरियाँ निकाल दी जाएंगी। लेकिन एक्चुअल में ना यूपीएससी का जो एग्ज़ाम है ना, वो ऐसे ही अलग अलग डिशेस के सब्जेक्ट से बना हुआ है। जैसे कि कभी कोई एक सब्जेक्ट ज्योग्राफी को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, कोई एक सब्जेक्ट हिस्ट्री को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, कोई एक टॉपिक पॉलिटी को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, एंड सो ऑन। कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स भी होते हैं जो कि सबके साथ मिक्सअप भी हो सकते हैं, जैसे कि रोटी। रोटी is like current affair, है ना, सबके साथ थोड़ी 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 मिल बांट के खा लेते हैं। चावल is again can be considered as current affair. और यहाँ पर एक बात हमें ये ध्यान देना है कि सारी की सारी चीज़ें हम ना एक साथ नहीं खा सकते मिक्स करके, क्योंकि फिर हमें पता नहीं चलेगा कि हमने खाया क्या है, किसका क्या टेस्ट है, कौन सा अच्छा है कौन सा बुरा है, किसको दोबारा खाना है, कितना खाना है, कम खाना है ज़्यादा खाना है, कुछ भी नहीं पता चलेगा। लेकिन यहाँ से ना एक दुविधा भी मन में आ गई यार कि सर अब एक बात बताओ, आपने ना अगेन कन्फ्यूजन क्रिएट कर दिया। एक तरफ है करंट अफेयर और दूसरी तरफ है स्टैटिक। अगर प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मुझे बात करनी होगी तो मुझे किस पर ज़्यादा इन्फॉर्मेशन या फिर जिस पर ज़्यादा मेहनत करनी है, स्मार्ट वर्क किसे कहेंगे हम लोग? हम लोग इसको समझने के लिए, जिनको नहीं समझ में आ रहा होगा, थोड़ा मैं आपको ना एग्जाम्पल्स देता हूँ। ये कुछ आर्टिकल्स हैं न्यूज़पेपर्स के, जैसे कि एआई एजेंट क्या होते हैं। इसके लिए आपको basic machine learning, deep learning जैसे कॉन्सेप्ट्स का अंदाज़ा होना चाहिए था। ये ला नीना की बात कर रहा है। ये ला नीना एक्चुअल में क्लाइमेटोलॉजी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है।
तो ये क्या है? Current affairs, newspaper is all about current affairs. लेकिन यहाँ पर ये सब जो कॉन्सेप्ट्स हैं ना, ये कहीं ना कहीं आपके कहाँ से आते हैं? स्टैटिक से आते हैं। और एग्जाम्पल्स देखते हैं, जैसे कि लॉ कमीशन, उसका रोल, मेंबर, रिकमेंडेशंस की बात हो रही है। यहाँ पर आपको यूनिफॉर्म सिविल कोड या फिर लॉ कमीशन, इन सब के बारे में थोड़ी बेसिक इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए पॉलिटी के अंदर में। सिमिलरली एग्रीकल्चर का नॉलेज, और वैसे तो आप में से कई सारे लोग जो कि विलेज एरिया से बिलोंग करते हैं उनके लिए तो शायद ये याद करने का कोई मुश्किल नहीं है कि कौन सा रबी क्रॉप है, कौन सा खरीफ क्रॉप है, उनको तो यूँ ही रटा हुआ है। बट जो लोग नहीं रहते हैं उनके लिए बड़ी मुश्किल है। और इन एग्रीकल्चर का एक्चुअल में इकोनॉमी से क्या रिलेशन है, आपको याद होगा जीएस पेपर थ्री में एग्रीकल्चर नाम से यूपीएससी ने एक फुल फ्लेजेड सिलेबस का एक कोर हिस्सा डिफाइन किया हुआ है, तो उसका बेसिक इन्फॉर्मेशन होना चाहिए। Same goes with this as well कि अगर आपको जीन के बारे में पढ़ना है तो आपका बायोटेक्नोलॉजी का बेसिक पोर्शन या फिर सेल स्ट्रक्चर जो है वो बड़ा ही अच्छे से कंप्लीट तरीके से आपको समझ में आना चाहिए। मुद्दा क्या है कि जितने भी Current Affairs मैंने आपको दिखाए अभी, इन सब में कहीं ना कहीं करंट अफेयर तो है ही, नो डाउट यार, न्यूज़पेपर का आर्टिकल है, करंट अफेयर ही होगा, लेकिन इसके साथ साथ स्टैटिक पोर्शन भी है। ये दोनों ना एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकते, बिल्कुल पक्के साथी हैं, है ना, जन्म जन्मांतर का रिश्ता है इनका। तो अगर आप मुझसे पूछेंगे कि सर इंपॉर्टेंट क्या है, फिर आप ये बताओ, इंपॉर्टेंट नहीं है कुछ भी, एक तरफ हम नहीं जा सकते। यहाँ पर आप जरा बाइफर्केशंस देखो, ये 2019, 2020, 2021, 2022, 23, 24, इन सब के अंतर्गत में देखो ज़रा करंट अफेयर से कितने क्वेश्चंस बन रहे हैं। कभी 19 क्वेश्चन बनते हैं, कभी 7 क्वेश्चन, कभी 15 क्वेश्चन, कभी 29 क्वेश्चन, कभी 15, कभी 20। हम यूँ बोल सकते हैं कि देखो ऑन एन एवरेज 15 से 20 क्वेश्चन जो है ना वो करंट अफेयर से रहती हैं, लेकिन बाकी, बाकी के 80 क्वेश्चन, 85 क्वेश्चन कहाँ गए? ये भी, इसमें भी करंट अफेयर का थोड़ा सा तड़का लगता है और इन करंट अफेयर के क्वेश्चंस में भी थोड़ा सा स्टैटिक का तड़का लगता है। दोनों को मिला के ही एक्चुअल में एक कोई क्वेश्चंस अच्छे लेवल का यूपीएससी फ्रेम करती है। तो अब ये बात तो क्लियर हो गई। हाँ देखो कुछ क्वेश्चंस एक्सेप्शनल होते हैं, फॉर एग्जांपल जैसे करंट अफेयर 2023 के कुछ क्वेश्चंस को अगर हम लोग देखें तो स्पेसिफिकली प्योर करंट अफेयर पर बेस्ड है। जैसे कि इनमें से कौन सी countries they are suffering from decades of civil strife and food shortages and was in news in the recent past. Similarly public sector health care, यहाँ पर तो चलो थोड़ा सा आप लोग का बेसिक भी इंफॉर्मेशन काम में आ जाएगा। ये 2023 के सारे क्वेश्चंस हैं। कुछ और क्वेश्चंस को मैं दिखाता हूँ, जैसे कि अब आप ये बताओ ज़रा, यहाँ पर which of the following countries has its own navigation satellite system, ये भी करंट अफेयर का क्वेश्चन है। फिर यहाँ पर रिसेंटली यूएसए और यूरोपियन यूनियन ने एक trade and technology council launch किया है। अब रिसेंटली यहाँ पर है तो इसके लिए भी करंट अफेयर की बात कर सकते हैं। सिमिलरली 2023 की ये कुछ और क्वेश्चंस कि चाड, गिनिया, माली, सूडान, ये सब हमेशा न्यूज़ में रहते हैं। फिर फोर्टी फोर्थ चेस ओलंपियाड 2022 का क्वेश्चन है ये।
सिमिलरली 2022 के कुछ क्वेश्चंस देखें तो सोमनाथ टेम्पल, ये सोमनाथ टेम्पल जो है ये आप आर्ट एंड कल्चर में थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन के साथ इसको पढ़ते हो, बट रिसेंटली चूँकि वहाँ पर अभी हमारे प्रधानमंत्री साहब गए थे इसीलिए क्वेश्चन आ गया। यहाँ पर आप अमालगमेशन देख सकते हो क्या, करंट अफेयर प्लस स्टैटिक का। यहाँ पर आप देखो सेंकाकू आइलैंड कुछ दिन पहले न्यूज़ में था, ओहो करंट अफेयर। कंट्री कुछ इंपॉर्टेंट रीजन के जो भी न्यूज़ रिसेंटली थे उनके बेसिस पर जरा बताओ। कुछ Gucci sometime mention in the news, इस तरीके से ये एक और क्वेश्चन मैं आपको दिखाता हूँ। This is the question, fractional orbital bombardment system. तो भले ही ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है, लेकिन बेसिक अंडरस्टैंडिंग अगर आपके पास है आपके स्टैटिक पोर्शन का, तो भी ये क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है। तो यहाँ पर ये चीज़ हम लोग का बिल्कुल क्लियर हो जा रहा है कि देखो there will be a mix of both of these things. हो सकता है कि कुछ इक्का दुक्का, इक्का दुक्का बोले तो तीन चार क्वेश्चंस के आसपास प्योरली करंट अफेयर पर आ जाए, लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चंस जो भी होते हैं वो करंट अफेयर को स्टैटिक के साथ कनेक्ट करके ही चलते हैं। और वैसे भी हम लोग 365 दिन के या 500 दिन के current affairs अप्रॉक्सीमेटली पढ़ के जाते हैं। अब यार कौन सा करंट अफेयर किस दिन कौन सा हमसे छूट गया है वो बड़ा मुश्किल हो पाता है। इन सभी चीज़ों का एक one stop solution PW onlyias आपके लिए लेके आया है। इन सभी, सभी तमाम मुश्किलों का सामना आखिर आप कैसे करोगे, ये सॉल्यूशन का नाम है current affair plus. Current affair plus actual में एक बहुत ही अफोर्डेबल और क्वालिटेटिव बैच है, जिसके अंदर में करंट अफेयर प्लस ये बेसिकली हमारे सुमित सर के द्वारा ही पढ़ाया जाएगा इसमें, और ये इंग्लिश मीडियम वालों के लिए होगा। बेसिकली ये प्रीलिम्स को टारगेट कर रहा है आपके। आप डेली बेसिस पर जायज़ सी बात है कि सुमित सर के editorial discussions को सुनते होंगे, लेकिन at the same time editorial discussions basically mains के पर्सपेक्टिव पर ज़्यादा फोकस करते हैं। अगर आपको डर लगता है ना कि यार प्रीलिम्स में पहले क्लियर तो हो फिर तो मेंस तक पहुंचेंगे, हालांकि प्रिपरेशन तो दोनों की करनी है, तो इस प्रीलिम्स का फियर अगर आपको ख़त्म करना है तो आपको इसमें एज लेना पड़ेगा। और इसमें एज लेने की शुरुआत ऐसे हो सकती है कि आप इसकी तैयारी अभी से स्टार्ट कर दें। और यहाँ पर जैसे कि अभी तक हम डिस्कस कर रहे थे, it is not always about current affair या फिर it is not always about static, it is always about the combination of both. और ये कॉम्बिनेशन ही ना बहुत बहुत प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन लेके आता है। इसमें इस पूरे, इस पूरे बैच में ये एक प्रकार का डेली इनिशिएटिव होगा, जैसे आपके editorial discussions आते हैं उसी में सुमित सर शुरुआती दौर पर आपके करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे। At the same time current affair के बाद वो एक स्टैटिक पोर्शन को भी साथ लेके चलेंगे। ये स्टैटिक पोर्शन क्या होगा? ये स्टैटिक पोर्शन वो डे बाय डे आपको इन्फॉर्म करेंगे कि भाई आज पढ़ के आना।
कल जब भी आप इस टॉपिक के साथ पढ़ के आओगे इस पूरे बैच के अंदर में, तो हम इसका क्विक रिवीजन करेंगे। क्विक रिवीजन भी ऐसा कोई मामूली रिवीजन नहीं है, ये उन पॉइंट्स पर फोकस्ड होगा जहां से यूपीएससी के क्वेश्चंस आने की संभावनाएं ज़्यादा हैं। और इसको बहुत बार हम लोग एमसीक्यू फॉर्मेट में भी रिवाइज करेंगे, जिससे कि आपका क्वेश्चन सॉल्विंग टेंडेंसी भी थोड़ा सा अच्छा हो जाएगा। मतलब कि आप ये समझो कि करंट अफेयर पढ़ रहे हैं, करंट अफेयर के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, फिर स्टैटिक पढ़ के जो आप आए हो उन स्टैटिक के एमसीक्यू के फॉर्मेट में हम बहुत तेज़ी से रिवाइज कर रहे हैं। तो इनफैक्ट जो अभी हम लोग Current Affairs की तैयारी Prelims एग्जाम के दो से तीन मंथ पहले करते हैं, अब हम लोग क्या कर सकते हैं, इसकी तैयारी अभी से कर सकते हैं। और पूरे महीने में या फिर पूरे दिन में अगर हम लोग बात करें तो पूरे दिन में मुश्किल से कितना टाइम देना है यार, एक घंटे से डेढ़ घंटे का टाइम देना है। अगर एक से डेढ़ घंटे के टाइम देने से हमारा Prelims एग्ज़ाम श्योर शॉट तरीके से कामयाब होने की संभावनाओं के शिखर तक पहुंच जाता है, तो इसमें बुराई क्या है यार, ये तो विन विन सिचुएशन है सबके लिए। तो बेसिकली इस बैच के बारे में अगर मैं थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको और दे दूं तो इसमें आपको इस Current Affairs Plus के साथ आपको Current Affairs की क्लासेस तो मिलेंगी ही, इसमें आपके Prelims के स्टैटिक रिवीजन जो है ना, ये आपके लिए एक ऐसा एज प्रोवाइड करता है जो कि आपको Prelims एग्जामिनेशन में बाकी एस्पिरेंट से कहीं ज़्यादा आगे ले जाके खड़ा कर देगा। क्योंकि बाकी लोग तो तैयारी करेंगे अपने जनवरी में, जो कि बहुत ज़्यादा डरते हैं, कुछ लोग फेब में, और इनफैक्ट कुछ लोग मार्च से भी तैयारी करते हैं, 2025 की बात कर रहा हूँ मैं। लेकिन अगर आप थोड़े थोड़े टाइम से ही, अगर आप इसको अभी से अपने स्टैटिक को रिवाइज करते चलोगे, ज़्यादातर टाइम आपको अपने मेंस के लिए देना है नो डाउट, लेकिन इस स्टैटिक रिवीजन के चलते ना आप बहुत ही ज़्यादा आगे बढ़ सकते हो। At the same time in batches में जो भी आप टॉपिक पढ़ते हो उसका इनफाइनाइट प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपके लिए ओपन हो जाता है। मतलब कि आप किसी भी सब्जेक्ट के किसी भी टॉपिक से उन क्वेश्चंस को उठा के सॉल्व करना स्टार्ट कर सकते हो। ये सारी चीज़ें आपको एप्लीकेशन पर अवेलेबल होंगी। जो भी आप क्लासेस कर रहे हो उनके क्लास नोट्स मिलेंगे। डाउट सेशंस रेगुलर बेसिस पर सुमित सर आपके लेते रहेंगे, जिससे कि कोई भी डाउट आपके मन में आता है तो उनको हम लोग रिजॉल्व करते चलें। और ये समझ लो एक प्रकार का रामबाण इलाज बोल सकते हो आप कि स्टैटिक और करंट का जो दुविधा चल रहा था ना, उसको ये कंप्लीटली रिजॉल्व कर देता है। अब यहाँ पर इसके कुछ फंडामेंटल फीचर्स की हम लोग बात कर लेते हैं, जैसे कि Current Affairs की क्लासेस यहाँ पर मिल रही हैं। एट द सेम टाइम यहाँ पर आपको मिल रहा है मंथली और फुल लेंथ, ये दो बेसिस पर मंथली टेस्ट मिल रहे हैं, फुल लेंथ टेस्ट मिल रहे हैं। तो monthly test, full length test, ये सब आपके प्रिपरेशन में आपको ना एक्चुअल में सच्चाई से रूबरू करेगी, क्योंकि एक्चुअल में आप कितने पानी में हो पता कैसे चलेगा, आंकोगे कैसे कि मेरी तैयारी सही डायरेक्शन में जा रही है। उन सभी चीज़ों के लिए ये रेगुलर बेसिस के जो टेस्ट होंगे ना, ये आपको अल्टीमेट एज देंगे। एट द सेम टाइम ये आपके अंदर एक ऐसा क्वेश्चन सॉल्विंग टेंडेंसी क्रिएट करेंगे, जिसके बेसिस पर आपका क्वेश्चन के प्रति अप्रोच जो होता है ना वो काफ़ी अच्छा हो सकता है। एट द सेम टाइम जब आपका यूपीएससी एग्जाम होगा तो आप ऑलरेडी कई सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी सॉल्व कर चुके होंगे, अपने स्टैटिक से भी, अपने करंट अफेयर से भी, तो आपके लिए एक विन विन सिचुएशन अगेन होगी। यहाँ पर रिवीजन की बात कर ली, क्लास नोट्स की बात कर ली, इनफाइनाइट जीएस प्रैक्टिस की बात कर ली, रेगुलर डाउट सेशंस की भी बात हमने कर ली है। अब बात आता है कि इसको ज्वाइन कहाँ से करेंगे। बहुत ही सिंपल सा है, आप इसके लिए PW ऐप को डाउनलोड कर सकते हो या फिर आप pw.life पर विजिट भी कर सकते हो। दोनों पर जाके आपको यूपीएससी सेगमेंट को सिलेक्ट करके आपको इस बैच को फाइंड आउट करने की कोशिश करनी है। और अगर आपके मन में फिर भी कोई डाउट आता है तो आप हमसे यहाँ पर एक PW मित्रा है, वहाँ पर आप जाके हमसे बातचीत भी कर सकते हैं। ये कुछ इस प्रकार से अगर कोई भी टेक्निकल या ऐप रिलेटेड इश्यूज वगैरह होते हैं तो वो भी आप यहाँ से अवेल कर सकते हैं बाद में। तो इस पूरे सिस्टम में, इस पूरे लेक्चर में हम यही समझने की कोशिश कर रहे थे कि आखिरकार इन सभी दुविधाओं से जो यहाँ पर इतना ईजी अप्रोच में सी ऑप्शन सेलेक्ट किया था, वो यूपीएससी के सेगमेंट में सी ऑप्शन सेलेक्ट करने में कौन मदद कर रहा है। तो ये एक बैच है जो कि आपको काफ़ी सपोर्ट प्रोवाइड कर सकता है अगर आप अपने प्रीलिम्स एग्जाम को लेकर थोड़ा भी कंफ्यूज्ड हो। तो अगर फर्दर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में इस बैच के लिए सारे लिंक्स वगैरह लगा दिए गए हैं, आप इस बैच की फर्दर इन्फॉर्मेशन वहाँ से ले सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। Thank you so much for listening it very patiently friends. Have a nice day.